मेरा नाम के के दीपक है। मैं यहाँ पर फिजियोलॉजी विभाग, जिसको शरीर क्रिया विज्ञान बोलते हैं, उसका मैं अध्यक्ष हूँ। और यह कॉन्फ्रेंस यह आ, हम लोगों ने ऑर्गेनाइज़ की है टू डिस्कस अबाउट जो अब नई नई शोध हो रही हैं दिमाग के बारे में, ब्रेन के बारे में और माइंड और ब्रेन कनेक्शन के बारे में, तो इसके ऊपर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है, बहुत बड़ी संगोष्ठी है और इस इसके तहत हम लोगों ने आज के दिन दिल्ली के नौ बड़े स्कूल्स को कॉल किया था, तो उनके वहाँ से बहुत सारे बच्चे यहाँ पर आए, ढेर सारे बच्चे ऑडिटोरियम में बैठे और बच्चों ने बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छे से बहुत अच्छे क्वेश्चन अपने प्रेजेंटेशन दिए, अपने पावर पॉइंट्स दिखाए और अपने क्वेश्चंस भी किए। और ये क्वेश्चन बहुत अच्छे थे, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे जो कि हम लोगों ने एज एन एक्सपर्ट आंसर किए। हम लोग बहुत ही खुश थे यह समझ कर, देख कर कि जो नई जनरेशन है बहुत ही एक्साइटिंग क्वेश्चन रेज करती है, बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन के रेज करती है। इन्होंने बहुत अच्छे क्वेश्चन बताए कि हम लोगों का ब्रेन का हेल्थ और ब्रेन का डेवलपमेंट कैसे अच्छे हो सकता है। उन्होंने खुद बताया कि एक्सरसाइज का क्या इफेक्ट होता है, स्लीप का इफेक्ट क्या होता है, कैसा खाना का खाना चाहिए, किस तरह से होता है। तो ये बच्चों ने बहुत अच्छे से ये बताया। इसे सुनकर हमारा दिल बहुत आह्लादित हुआ, बहुत खुश हुए हम कि बच्चे लोग इतने सजग हैं। और उन्होंने ये भी पूछा कि कैसे स्ट्रेस को कम कर सकते हैं। ये क्वेश्चन ये भी पूछा है कौन-कौन सी इंटरपर्सनल स्किल्स, आपस की कौन सी ऐसी स्किल्स होती हैं जिनको आप बढ़ा के अपना स्ट्रेस कम कर सकते हैं। तो बच्चों के साथ जो इंटरेक्शन रहा बहुत ही सराहनीय रहा, बहुत ही सुखद रहा और बहुत ही आ, बहुत ही आ, आत्मा को प्रसन्नता देने वाला रहा।
तो एक्सक्यूज़ मी सर, एक चीज़ बताइए, ये आज जो आपने ये प्रोग्राम रखा हुआ था, इसमें दिल्ली के कुल मिला के कितने स्कूलों के बच्चे आए हुए थे?
इसमें लगभग नौ स्कूलों के बच्चे आए थे।
अच्छा जी, तो तादाद तो काफ़ी अच्छी उन, उनकी थी बच्चों की, फाइव हंड्रेड से शायद ज़्यादा ही थे बच्चे।
यस, ज़्यादा ही थे। यस,
जी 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 जी। तो सर आपको ये प्रोग्राम जो ऑर्गेनाइज करके कैसा लगा?
ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा। ये हमारा पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम है। We work in a government organisation, so we always want how can we give advantage, हम कैसे अपनी सुविधाएं, अपने नॉलेज को शेयर करें। और तो ये अच्छा public outreach and school children is the best thing which can interact, and because वो लोग उनके क्लास टीचर बहुत अच्छे थे, उनको सही टाइम पे लेके आ गए थे, तो उन्होंने उनकी काफ़ी तैयारियां कराई थी। इस तरह से हमारा जो विज्ञान का है, जो फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट का है, ब्रेन साइंसेज है, न्यूरो साइंसेज है, उसका काफ़ी प्रसार होता है और हम चाहते हैं काफ़ी प्रसार हो। हम ये भी चाहते हैं कि ये एक कल्चर है जो scientific attitude, scientific temper, scientific culture, like वैज्ञानिक दृष्टिकोण, वैज्ञानिक परिदृष्टि और वैज्ञानिक समझ हमारे बच्चों में काफ़ी डेवलप होना चाहिए।
जी।
इस तरह के प्रोग्राम करने से इनका प्रोग्राम में डेवलपमेंट होता है। ऐसा हमने भी सुना, हम भी सुना है। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का भी यही विचार है कि बच्चों में विज्ञान का विकास होना चाहिए, क्योंकि जो फ्यूचर इंडिया है वो एक विकास की तरफ चलने वाला इंडिया है। तो इसी तरह से हम लोग चाहेंगे कि हम लोग पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम करें, नई जनरेशन का इन्वॉल्वमेंट करना चाहिए, हम लोग नई जनरेशन को।
नई जनरेशन का डेवलपमेंट करना ज़्यादा ज़रूरी है।